आज हम देखेंगे क्षेत्रफल से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, छह मीटर लंबाई और चार सेंटीमीटर चौड़ाई वाली लकड़ी की आयताकार यानी रेक्टेंगुलर पट्टी का क्षेत्रफल यानी एरिया क्या होगा? कुछ बच्चे क्षेत्रफल ज्ञात करते समय इकाइयों यानी यूनिट्स पर ध्यान नहीं देते। वे इकाइयों को नजरअंदाज करते हैं और क्षेत्रफल के सूत्र लंबाई गुणा चौड़ाई में लंबाई और चौड़ाई के स्थानों पर संख्याओं को जैसे सवाल में दी है, वैसे के वैसे लिखते हैं। इससे उन्हें क्षेत्रफल प्राप्त होता है छह गुणा चार बराबर चौबीस। वे ऑप्शन एक में यह संख्या देखते हैं, इसलिए ऑप्शन एक जवाब देते हैं, लेकिन यह एक गलत जवाब है। यहाँ लंबाई मीटर में दी है, जबकि चौड़ाई सेंटीमीटर में दी है। हमें पहले दोनों मापों की इकाइयाँ समान करनी होगी। चूँकि यहाँ ऑप्शन में क्षेत्रफल स्क्वायर सेंटीमीटर में दिया है, इसलिए हम दोनों मापों को सेंटीमीटर में परिवर्तित करेंगे। चूँकि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, इसलिए छह मीटर बराबर छह गुणा सौ सेंटीमीटर बराबर छह सौ सेंटीमीटर। चूँकि चौड़ाई पहले से सेंटीमीटर में दी है, इसलिए हम इसे परिवर्तित नहीं करेंगे। इस तरह से लकड़ी की आयताकार पट्टी का क्षेत्रफल होगा लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर 600 सेंटीमीटर गुणा 4 सेंटीमीटर बराबर 600 गुणा 4 स्क्वायर सेंटीमीटर बराबर 2400 स्क्वायर सेंटीमीटर। इसलिए ऑप्शन दो सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, यदि आयत की लंबाई और चौड़ाई दोनों को चार गुना बढ़ाया जाए तो क्षेत्रफल कितने गुना बढ़ेगा? कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि लंबाई और चौड़ाई को चार गुना बढ़ाया गया है, इसलिए क्षेत्रफल भी चार गुना बड़ा होगा। इसलिए बच्चे जवाब देते हैं ऑप्शन एक, जो कि गलत जवाब है। मान लीजिए कि एक आयत की लंबाई पाँच सेंटीमीटर और चौड़ाई दो सेंटीमीटर है। इस आयत का क्षेत्रफल है पाँच सेंटीमीटर गुणा दो सेंटीमीटर बराबर दस स्क्वायर सेंटीमीटर। यदि आयत की लंबाई और चौड़ाई दोनों को चार गुना बढ़ाया जाए तो नई लंबाई होगी चार गुना पाँच सेंटीमीटर बराबर बीस सेंटीमीटर और नई चौड़ाई प्राप्त होगी चार गुणा दो सेंटीमीटर बराबर आठ सेंटीमीटर।
अब नए आयत का क्षेत्रफल होगा 20 सेंटीमीटर गुणा 8 सेंटीमीटर बराबर 160 स्क्वायर सेंटीमीटर। यदि दोनों स्थितियों में क्षेत्रफल की तुलना की जाए तो हमें ज्ञात होगा कि नया क्षेत्रफल पहले क्षेत्रफल की तुलना में 160 बटे दस बराबर 16 गुणा बड़ा है। इस तरह से दिए सवाल का ऑप्शन दो, यह सही जवाब है। मिथ्या धारणा तीन, छत्तीस स्क्वायर सेंटीमीटर क्षेत्रफल के आयत कितने प्रकार से खींचे जा सकते हैं, जिनकी लंबाई और चौड़ाई पूर्ण संख्या हो। हमें ज्ञात है कि एक आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई होती है। इस तरह से यहाँ हमें ऐसी दो पूर्ण संख्याएँ ज्ञात करनी है जिनका गुणनफल 36 हो। इसके लिए हम 36 के गुणनखंड लिखेंगे। हम लिख सकते हैं 36 बराबर 36 गुणा एक, अठारह गुणा दो, बारह गुणा तीन, नौ गुणा चार, छह गुणा छह। इस तरह यहाँ हमें संख्याओं के पाँच युग्म प्राप्त होंगे। कुछ बच्चों की यह समझ होती है कि आयत की लंबाई और चौड़ाई कभी भी बराबर नहीं हो सकती, इसलिए वे सोचते हैं 6 सेंटीमीटर गुणा 6 सेंटीमीटर एक आयत का माप नहीं हो सकता। इस तरह से वे सोचते हैं कि यहाँ कुल चार युग्मों से ही आयत खींचा जा सकता है। इस समझ के साथ वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, जो कि एक गलत जवाब है, क्योंकि भले ही 6 सेंटीमीटर गुणा 6 सेंटीमीटर एक वर्ग यानी स्क्वायर को दर्शाता है, लेकिन एक वर्ग भी एक आयत ही होता है। इसलिए यहाँ कुल पाँच आयत बनेंगे, यानी कि ऑप्शन दो सही जवाब है। तो आज हमने देखी क्षेत्रफल से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ।